आज होली है, इसका मतलब है ये जानना कि जीवन मूल रूप से एक उलास से भरी प्रक्रिया है, लेकिन चूंकि लोगों ने ये नहीं सीखा कि अपनी दिमागी क्षमता का इस्तिमाल कैसे किया जाए हमारी दो मूल भूत क्षमताएं, यादाश्ट और कल्पना, जिन चीजों को भूल जाना चाहिए, लोग उन्हें याद रखते हैं, और जिन चीजों को याद रखना चाहिए, उन्हें वो भूल जाते हैं वो ऐसी कई चीजों की कल्पनाएं करते हैं, जो उन्हें नहीं करनी चाहिए, और किसी ऐसी चीजों की कल्पना नहीं कर पाते, जो उनके जीवन को सुन्दर बना सकती हैं तो होली, जो लोग होली के बारे में नहीं जानते, इस दिन देश भर में लोग एक दूसरे पर रंग फैकते हैं वो खुद को रंगों में भिगो लेते हैं, इस दिन लोग सिर से पाव तक अलग-अलग रंगों में रंगे होते हैं, जो इस बात का प्रतीक है कि जीवन का मूल तत्व उल्लास है और लोग इतने गंभी इरिसलिय हो गए है क्योंकि हम उन चीजों को याद रखते हैं जिने भूल जाना चाहिए और ऐसी कलपनाई करते हैं जो नहीं करनी चाहिए होली का एक और अर्थ है अपने जीवन की सभी गैर जरूरी चीजों को जला देना इस दिन लोग सभी पुराने कपड़े और आस पडोस के बच्चों के खिलोने ये जोखिम भरा काम है वो सभी चीजें जिनकी जरूरत नहीं होती उन्हें ही कठा करके सड़क पर धेर लगाते हैं और जला देते हैं ये पुराने कपड़ों को जलाने के बारे में नहीं है इसका मतलब है पिछले एक साल की यादों को जलाना ताकि आज से आप एक नया जीवन बन सकें जो उलास से भरा है तो आज वही दिन है और आप सब मुझे बहुत गंभीरता से देख रहे हैं भारत में ये समय है ये वसंद का आखरी समय है जब फूलों के खिलने का दूसरा दौर आता है मगर दुर्भाग्य से इस साल जबरदस्त सूखे के कारण पिछले छे साथ सालों में पहली बार पहाड भूरे दिख रहे हैं पचीस साल पहले वो भूरे दिखते थे फिर हमने इस पहाड पर कई सारे पौधे लगाए मगर पिछले छे साथ आठ सालों में ये कभी भूरा नहीं दिखा हमेशा हरा भरा रहा है इस साल ये भूरा दिख रहा है क्योंकि करीब पांच माहिनों से बारिश नहीं हुई है मगर खास तोर पर जब पौधों में फूल नहीं आ रहे तब इनसान को इसमें कुछ मदद करनी चाहिए पोशन की कमी के कारण पौधों में फूल नहीं खिल रहे आप तो कुपोशित नहीं लगते आपको इसकी भरपाई करनी चाहिए अगर सूखे के कारण पौधों में फूल नहीं खिल रहे तो आपको अपनी मुस्कुराहट, खुशी और उलास से उसकी भर्पाई करनी चाहिए क्योंकि जब प्रकृती हार जाती है, तो इनसान को कोशिश करनी चाहिए हलो? बहुत से लोगों के साथ दिक्कत ये है कि वो हर वक्त खुद को भाशन देते रहते हैं सत्संग में बैठकर भी वो हमेशा मेरी बात नहीं सुनते वो भाशन का एक पैरलल कारिक्रम चला रहे हैं दिन हो या रात, किसी भी समय एक रात ऐसा हुआ शंकरन पिल्ले घर जा रहा था अरे वो घर जा रहा था सुभा के दो बजे और वो सीधा भी नहीं चल पा रहा था क्योंकि ये कमबक्त धर्ती गोल है इस पर सीधे कैसे चला जाए तो वो थोड़ा लड़ खड़ा रहा था रात में गस्त लगा रहा है पुलिस वाले ने उसे रोक कर कहा क्यों भाई तुम तो सीधे भी नहीं चल पा रहा है इतनी रात कहां जा रहे हो शंकरन पिल्लाई ने कहा मैं एक भाशन सुनने जा रहा हूं पुलिस वाला बोला अरे सुबा दो बजे कौन भाशन दे रहा है शंकरन पिल्लाई ने कहा आप मेरी भीवी को नहीं जानते मैं चाहे किसी भी समय लोटू मुझे भाशन मिल जाता है आप में से कई लोगों की पत्नी या पती नहीं है मगर फिर भी आप हर समय भाशन में डूबे रहते हैं सेल्फ हेल्प इसी को कहते हैं हर समय अपनी खुद की बख्वास में डूबे रहने की आदत को बंद करना ज्यादतर लोगों को असंभव लगता है इसकी वज़ा ये है कि उन्होंने अपने विचारों से पहचान बनाना बंद नहीं किया है अगर आपने उससे अपनी पहचान जोड ली है तो आप उसे रोक नहीं सकते उसे रोकने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको बस उससे अपनी पहचान खत्म करनी है क्योंकि आपके विचारों की सामगरी बाहर से आती है आपके विचारों के सामगरी आपकी अपनी नहीं है यह उधारी का माल है अगर आप बस देखें कि ये मेरा नहीं है आपको बस इतना ही करना है आपको उसे छोड़ना नहीं है आप अगर देख लें मेरे दिमाग में जो चल रहा है वो असल में मेरा नहीं है वो एक smart विचार है, लेकिन ये मूर्खता है, हर किसी को वो मूर्ख लगता है, लेकिन आपको वो smart लगता है, चाहे वो आपका जीवन तहस नहस कर दे, फिर भी आपको वो smart लगता है, चाहे वो आपको एक जगा ना बैठने दे, बहुत आनन नहीं, तो कम से कम शांती तो मिल पर फिर भी आपको लगता है कि ये स्मार्ट है अगर आप ये भी नहीं जानते कि सहज होकर कैसे रहें तो इसे आप स्मार्ट नहीं कह सकते हैं आप सहजता से जीना भी नहीं जानते इसे आप स्मार्ट कैसे कह सकते हैं इसमें कोई स्मार्टनेस नहीं है ये जीने का सबसे मूर्खता पून तरीका है लेकिन आप उसमें इतने रमे हुए हैं कि उसे छोड़ नहीं सकते आज होली है पुराने को जला डालने का समय है और बारिश की कमी के कारण वसंद का मौसम दिखना ही रहा इसलिए मैं आश्रम में अगले तीन दिन आपको देखने वाला हूँ मैं देखना चाहता हूँ कि आप कैसे रहते हैं जीवन्त ताके अलग-अलग स्थर होते हैं जीवन्त ताके अलग-अलग स्थर होते हैं वसंद का मौसम है, होली है हम चाहते हैं कि आप भरपूर जीवन्तता के साथ यहां बैठे मैंने यह नहीं कहा कि शोरगुल होना चाहिए भरपूर जीवन्तता होनी चाहिए इस साल फूल नहीं है आपको उसकी भरपाई करनी है क्योंकि आपके पास यही एक चीज है, जीवन्तता बाकी सारी चीजें आपके दिमाग की बक्वास है आपके पास बस यही एक चीज है, बाकी सब आपकी बक्वास है इसे आपको पूरी तरह सक्री रखना चाहिए, नहीं? नहीं नहीं सद्गुरू, मैं इसे बचा कर रखना चाहता हूँ क्योंकि मैंने पहले ही एक स्टील का ताबूत बनवा लिया है मुझे वहाँ लंबे समय तक रहना है मेरे पास कुछ बचा होना चाहिए ऐसा एक बार हुआ वाकई ऐसा हुआ सुभा दो बजे सरकारी वकील ने जज के घर फोन किया घर के नौकर ने का मैं उन्हें नहीं जगा सकता सुभा के दो बज रहे हैं वो बोला नहीं ये बहुत जरूरी है तुम्हें जगाना ही पड़ेगा फिर नौकर ने फोन कनेक कर दिया बेडरूम में फोन की घंटी बजी और जज ने फोन उठा कर का कौन है मिस्टर जस्टिस जस्टिस ग्रोवर अभी-अभी गुजर गए और मैं उनकी जगा लेना चाता हूँ जज ने का मुझे कोई आपती नहीं आगर दा संसकार करने वाला मान जाए आप ऐसे जीना चाते हैं जैसे आप आधे कब्र में हैं अगले तीन दिन मैं आप पर नज़र रखूंगा कि कैसे वसंत में बहार आती है ठीक है तीक है… और रूजच है हुआ हुआ हुआ